नमस्कार मित्र अन्हों स्वागते दम्स अपले मराठे प्रोग्रामरे येट्यूब चैनल वर्थी मी कुरूष्ण भीसे यह वीडियो लेक्षेर वांदे आपन पाना रोथ डेटाड़ापस इन सेम डेटाड़ापस आ पाने आगुदर आपलाले लेटाड़ापस आ गंसेट कि वेरेबल्स मंझे का असत तर यह आगदर चैनल वीडियो में तुम्हें ते बगुषकता डिस्क्रिप्षिन में त्याचे लिंक देली लिया है तर यह वीडियो में आपन पाना रोथ कि डेटाड़ापस मंझे काई यह वा डेटाड़ापस कशापत दतीने काम करते हैं कि की एक आउन डा टाड़ापस यह वेरेबल्स में धे स्टोर करो शकतों तर ब्रत्मस्चा ब्र कम करते हैं थास याफ वेरेबल्स में अचया किला जा तो मंझे जयरा मेली लोकेशह वरिती एक स्पेस अलोकेट चै 고 Arg識 किक स्थार यह वीडियोकहिचको मंझागा डेजर प्रधिक्च विरियबल्स अटि काहिं केला जतो तुमाला स्पेस आलोकेट करूं दिला जतो प्रतिक्च विरियबल्स आथी ॺंण्थिया डाइप चे विरियबल्स किस्पेस लागती है। आपन वीडियो मधी पूडा पानार चाहोते। तर data types are used to define a variable before used in a program मंजे जावज तुम्ही program मदे एक वेरियबल सा use करता स्ता तर use करने चे आगुदर तुम्हाना कया खरो लगता त्या variable ला declare करो लगता क्यों हा define करो लगता declaration मंजे काई कि simple data type आणी variables now आणी define मंजे काई कि तला एक particular value assign करना तो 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 आपन काय मनतो variable definition तो types of variable determines how much space it occupies in storage मंजे तुम्ही कोंत्या type चा variable declare के लिला है गे वो define के लिला है तेचारों काईठर तक तुम्हाला storage मदे किती space occupy कराई चाहे क्यों तै variable ना किती space allocate कराई चाहे तर चार प्रकर चा category जाहे data type चा पईदी category आहे basic data types, दूसरी आहे derived data types, तीसरी आहे enumeration data type और चाहे wide data type तर या चार जाहे काटेगरेज आहे आपन one by one पाना रहोद तर basic data types basic data type चे तीन प्रकरेत एक integer, character और floating point integer मंजे काई कि simple numeric value 10, 20, 100, 200 हे काई जाले है simple value जाते है, जैचा मदे floating point नस्तो, तर तर या आपन काई मन्तो numeric value मन्तो, तर तर या numeric value मंजे काई से तर integer character मंजे काई कि, एक single character, तुम्छा English letter सास्तिल, A to Z पर जेक्वा special character symbol सास्तिल, कि वा digit सास्तिल, तर ते single letter, कि वा single digit आपन, store करूशक्तो, by using character data type नंतर है floating point, तर floating point मन्जे काई कि, एक precision point आस्तो, तुम्छा जी का value आसे ल, तर value मन्तो, एक precision point आस्तो, तर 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 या आपन मन्तो floating point, तर नेक्स्ट पाना रहा होँदा आपन तर पल्यानदा भोगों, यह integer, integer data type, तर integer data type काय करेला अपलेला, तर integer data type आपलेला, काय करतो, तर numeric value store करने साथी, अलाव करतो, मन्जे आपन ते जम्मधे, numeric value store करूशक्तो, ज़से में आत्ता सांगे, इतले 20 हे, single value ज़से जम्मधे, precision point नस्तो, क्यों, floating point नस्तो, आसे values आ integer data type चा, यूज़ करूँ, store करूशक्तो, ज़र तुम्हारा integer data type चा, एक आदा variable तर डिकलेर कराया चासे, तर तर त्या साथे आपन, int हा, keyword, use करतो, तो क्या specify करेल, कि तुम्ही जो, variable डिकलेर करता है, तर तो कोंत्या type चा है, integer type चा, variable आहे, तर तुम्हारा integer, जसे कि में आत allocate करूँ दिला जातो, मक्ते, तुम्हारा data type कोंता है, तेचा उर्थी, depend आहे, तर integer type चा, ज़र तुम्हारा, वेरेबल टेकलेर केला, तर चाला 2 byte, 4 byte, 8 byte, memory space, allocate केला जातो, तर है depend आहे, कि तुम्हारा जो कहारा, प्रोसेसर अधर हाजल, तो processor किती bits चा, तेचा उर्थी, depend नॉर्मली इंटेजर वेरेबल साथी टू बैट मेंब्रे आलोखेट के लिए जाते पन तुमचा प्रोसेसर को किती बीट सा है तैचावरती डिपेंड आ है इट वरेज़ डिपेंड सब्सक्राइब आट वी यूज जर तुमी 16 बीट सा प्रोसेसर यूज करता है तर इंटेजर वेरेबल आएल तो वेल्यू स्टोर करने साथी किती बाइट स्पेस अत्कुपाइं करेल तर तू बाइट सा तू बाइट सा प्रोसेसर आएल तर तर तो तर इंटीजर डेटा डाइप मदे जावेस आपन एकानी वहल्यू स्टोर करतो दो तर तेक्छी रेंज आसती कि तुम्ही त्या रेंज पॉद परेंद्ध तुम्ही तेचा मदे डेटा स्टोर करूशकता तर टूवाइट साथी फोर बायट साथी कि वह एड़ बायट साथी итесь दो जादी फैलिज प्रतिकाची रेंज स्टोर करूशकत्स आबर्यबर स्टोर तूवाइट साथी किते वह एड़ अचता ने जासत आप्लिय और साथ अधिज तुम्हार्ड़ करता दा इंडिजर वहहल्यू आई जर तुम्हां प्रेषिय पॉद्ध नाही तुम्हार् निमरीक वैल्यो आहे, त्यनजर तुम्चा जिका । आभव रेंजचे तुम्हाला क्या लिमेंट चा बाहे तकर बादात हैं। तर तेला आपन long int बननों पनd declare करू शकतो, क्यो वह long long int बनन पनd declare करू शकतोaza long int बनन पन्काय करू शकतो तयला declare करू शकतो आईके एक्जाम्पल भोगे हैं integer variable चा तर इंट a is equal to 10 तर ए हाँ काया अपला variable है कोंत्या टाइप चाहें integer टाइप चाहें इंट हाँ काया तर keyword आणि यहला आपन काया केरे एक value assign के लिया है ज़र नार्मली फक्त इंट a आणि semi-colon दिला तर ते काया हुएल variable declaration आपन काय के लिया है इता इंट a is equal to 10 मंजे काया जाला कि तेरा तुम्ही value assign के लिया मंजे साथा काय हुएल कि तुमच्या memory space वरती 10 ही value काय हुएल तर आणि स्टोर हुएल आणि त्या memory location ला नाव काया सेल ए तरस integer b is equal to 20 के लिया आणि c is equal to 30 integer where is equal to 1000 आशा बदय दिन आपन integer variable काय करूशकतो declare करूशकतो क्यों define करूशकतो तेरा value assign करूशकतो नेक्स्ट आहे character data type, तर character data type कसे ती उस करतो आपन, जर तुम्हाला single character, जर तुम्हाला memory space वरती store कराई चासेल, तर आपन काय उस करतो, character data type, character data type allows a variable to store only one character, मक्ते काय असुशकतो, तुम्हे लेटर सा असुशकतेद, तुम्हे डिजिट सा असुशकतेद, क्यों आ स्पेशल symbol अ तुम्हे ज़िए character आसेल data type, तर तो क्या करते है कि, तहला store करना है साटी, one byte memory occupy करतास्ते, तर तर तेजी range आहे character data type ची, minus 128, plus 127, तर है range मेदे आपन काय करूँ शकतो, character data type मेदे values store करूँ शकतो, पन, एक single character, प्रत्येक variable मेदे आपन काय करूँ शकतो, single character store करूँ शकतो, जर तर आपले आला multiple values दर तेजा मेदे character data type मेदे store कराँ चासेल, तर आपले आला character चा आरे create कराँ लागिल, तिक अपन द द द द द करूँ शकतो, आपन पूड़ पाना रहोद, we can store only one character using character data type, मैंजे character data type चा वापर करूँ आपन, एक चारेक्टर एक विडिस store करूँ शकतो, तर जर तुमाला character data type चा एक अधा variable डिकलेर कराँ चासेल, तर आपन कोंता keyword यूज करतो, क्यार जसके, integer मदे बगेटल, आपन इंटा हा keyword यूज करतो, तर से character मदे क्यार हा keyword आपन यूज करतो, एक्जाम्पल बहुए यत्याज, क्यार C is equal to single quote मदे A, तर A ही काए, value आपन कशा मदे store करतो है, character चा C या variable मदे, तर आस प्रामाना है, character चा CH हा एक variable गेतला, और CH1 हा ए memory allocate के लिजाईल, मजे C साटी 1 byte memory, CH साटी 1 byte memory, आणि CH1 साटी 1 byte memory allocate के लिजाईल, तर जावज तुम्ही character data type चा variable मदे जावज value store करता स्ता, तर तुम्हाला ते value single quote मदे specify करा विलागते, और प्रत्यक variable साटी तुम्हाला memory space वरती 1 byte space allocate के लिजातो, नेक्स्ट आहे floating point data types, तर floating point data type मजे काई संगेतला मी, कि जचा मदे precision point आसतो, कि बाद जचा मदे floating point आसतो, तेला पन काई मनतो, floating point data types, floating point data types can be categorized as float and double, तर यहाँ दोन category मजे आपलायल, तर डिवाइड करूशकतो, float आनी double मदे, तर float मजे काई बहुए आगोई आगोदर, floating point data type मदे, float data type, तर float data type का करतो कि अपले ला, decimal value मजे precision point आए कि वा floating point आए आए, आची value आपले ला, store करने साथी, तो, facility, provide करतो कि वा, आपले ला, allow करतो कि तुम्हीं decimal point ची value आचा मदे, store करो शकता, जर तुम्हाल, float data type, variable तुम्हाँ, declare कि ला, ते चा मदे जर एक आँदा data, store करता सल, कि वा value store करता सल, त तुम्हा memory मदली, 4 byte memory का करते है, allocate करते है, कि वा, occupy करते है, we can use up to 6 digits, आपसर decimal point, मंजे, तुम्हाँ जेकर value आचेल, 10 dot, पूड, जे काई, precision point नंतर चे value आचेल, ते आपले ला, 6 digit परेन्थ, आलाव करते है, float मदे, तर तुम्हाँ, डवल मदे, आपले ला, just, digit आपन, use ते पुड, पाना रहो, तर, आपन, float type मदे, काया करूँ शक्तू, कि, up to 6 digits, तुम्हा decimal point नंतर, तुम्हाँ करूँ जेकर शक्ता, use करूँ शक्ता, तर, float data type चे range काया, तर, 1.2E, minus 382, 3.4E, plus 38, तर, या range मदले, काया करूँ शक्ता, तुम्हा value ते चा मदे, store करूँ शक्त एक्जांपल भोगे यहते चो, कि float आपन, data type चा variable काशा बदाते ने, declare करूँ शक्तो, कि वा, define करूँ शक्तो, तर, में, तीन variable केतले, pi, A, आनी, B, तर, pi मदे, काया के लेगे, आपन, एक value, store के ले, तो, कुंत्या type चाहे, float, तर, pi is equal to 3.14159, तर, ही value काशा मदे, store हुई, pi या, variable मदे, store हुँना, आन, तेजर साथी, किती memory, allocate, पूर भाइट, तर, test प्रमन, float, A हा variable गेतला आपन, 10.23420, ही value तकाशा मदे, store हुई, या, 23.01 ही value काशा मदे, store हुई, बी मदे, तर, A shtी, 4 given, B shtी, 4 given, पelp at, आसा वाई साथी for weight प्रत्यका सेटी for world for everything तुम्हें मेंवरी स्पेस भरती allocate के लिए जाए लिहा प्रत्यक variable ला नेक्स्ट आहे double data type, क्या देवलडर नाव करते हैं कि सेम्स फ्रूटिंग फ्रूटिंग पॉइंट है मैं जे फ्लो डेटाटाप सर्कुत साए यह इंचा मदे फक्थ e minus 308 to 1.7 e plus 308 तर यह रेंज मदे तुम्हीं का करूँ शकता double data type मेदे value store करूँ शकता एक example बहुँ तर double आवाज एक variable गेतला है अपन double data type चानि तेचा मेदे काई के ले 3 4.1459 एक value store के लिए अनि दूसरा A और B हाँ variable गेतला है तर त्या प्रत्यक variable मेदे आपने value store के लिए तर प्रत्यक variable साथी तुम्हाला काई के ले जाल memory space वरती space allocate के लग करूँ दिला जायल और प्रत्यक separate space वरती व्यार A B हे variable काई के लिए जातील store के लिए जातील मंझे तेचा मतले जा वेल्यो अस्तिल ते बहल्यो त्या नेक्स्ट आहे derived data types derived data type मंझे का है तर derived data type का चोरुन derived जाले तर fundamental data types मंझे जेका आपले integer or float character है तर हे चोरुन का है जाले तर derived जाले लायत मंझे data रपते चैत पन आपले ला multiple values same type चा multiple values store करना साथी आपले ला help करते derived data type तर variable of derived data type allows us to store multiple values of same type in one variable जसे आपन आओदर बगित ले जाले तर कि एकांदी जर value तुमाला store कराई चासेल, integer type चासेल, float चासेल, character चासेल तर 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 त्याँ प्रत्यक असेट तुमाला काया करो लागत होता कि separate variable declare कराऊ लागत होता पन त्यापन derived type मंझे काया करूशकतो कि एका single variable मझे multiple values काया करूशकतो, store करूशकतो पन त्याँ सगले चा value असतेद, त्याँ same type चास असावे लगताद, तर derived data type काया असतेद, तर हेचा मदला चो कई variable असेल, तो काया करतो कि more than one value तेचा मदे store करतो बनते similar type ची असलिप आजे, तर derived data type कोईतेद, तर array, pointer, structure, and union काया तर derived data type अहेद, C मदले, तर प्रत्तेकाचा concept आपन दसा पूड़ो जाना रहे, array मंज़ काया, pointer मंज़ काया, structure, union, असेल, हे प्रत्तेक one by one प्रत्तेक वीडियो मदे पाना रहोत, तर array मंज़ काया, कि बाद तेचा example एक दाको तो हीता, कि integer a, integer a यहाँ काया, तर variable आपन तो array, array variable मनों consider के लए तो, मझे तेचा मदे आपन multiple values store करूश पन तेचा value चे श्टोर करतो, त्या integer type चास आसेला पहजित, अपन ए मदे दुसर्या floating point आसेल, क्यों character type आसेल, तर तेचा value तेचा value तेचा मदे store करूशकत, ना अई पक ते integer type चास value यहाँ मदे store करूशकत, तर अपन पहुशकत ता example मदे काय के लए कि int a हाँ, array डिक्लेर क आए तेचा मदे 10, 20, 30 हा तीन value काय के लिए store के लिए, त्यास प्राहणी character चाहरी create के लए तेचा मदे काय के लिए कि तेचा शाइज 30 हाई, मझे तुम्हीं ज्याववेस हाँ, define करता त्याववेस तेला 30 byte memory, मझे तुम्हीं चाम memory location वड़ती, 30 byte memory काय के लिए जाए नापक प्रोग्रामर तर ही स्ट्रिंग कायो हुल की त्या आरेज मदे स्टोर विल मेम्री लोकेशन जा इंडेक्स हसो तो जोरो पासन स्टार्ट होतो ते काशा बद दीने वर्किंग चालता आरेज़ त्या आरेज चा वीडियो मदे पाना रहोत तर लोकेशन मदे मारें क्सक्तिंवर्ध कर रोग्रामर हों स्टोर करने साथ की ट्योड़ा स्पेस तिथ घंट रिखला आ अकुपाय केला जातो तरह यहला सा अपन काया मनतों derived data types जेकी तुम्हें जे नॉर्मल डिटा टाइब है बेसिक डेटा टाइब है तेचा उरनोस काय जाले डिराइब जाले ले जिसके integer आहे फ्लोट आहे character आहे तो तेचा मदे आपन काया कुरतों कि single value store करने सेट आप लेला single variable यूज करतों पने चा मदे काया करूशकतों आपन एकास टाइब चा एक सिंगल वीरेबल मदे multiple values store करूशकतों पन सेम टाइब चाओ ठीक है यूजर्ह डीवानिद मंज़े तुम्हें डीवान לצा मुंपन तआला आमंतो यूजर्ह डीवानिड़ डीटाड़ाइप मंझे इस हा 북한 तर्ट टुम्हें यह काड द compliant धिाटाज करें आतर तये चाहा मल्टीपल त्यानना name assign करने साथी, क्यों त्यानना name provide करने साथी, आपन enumeration use करतो, त्यार आपन त्याला names provide के लिए आमड़ो काय होतो कि तुम्चा program जौसतो तो read करने साथी, क्यों आप maintain करने साथी, easy जातो, मुणों आपन काय करतो enumeration data type, जाठी कानी गरस पडेल, कि जीत तुम्हाला integral constant लागा जी नावो देचे, त्यार शाटी कानी आपन काय करतो enumeration data type, यूज करता सतो, तर तुम्हाला variable ज़र enumeration data type चा यूज कराई चासे, क्यों डिक्लेर कराई चासे, तर आपन काय उज करतो, enum keyword यूज करतो, तर तुम्चे समरेक एग्जांपल देले, enum week, तर week हा का यूज करतो, enum type चा variable आपने तेचा मादे काय के लिए कि आपन, multiple values प्रोवाइड के लिए, मंजे, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, तर है प्रत्तेक जाहे, टला एक constant value आसते, तर enumeration data type मादे, starting, 0 पाशन होते, मंजे, Monday, 0 मादे, Tuesday, 1, Wednesday, 2, Thursday, 3, याट प्रकारे, आपन काय कोर शक्तो, तर नेम्स, आपने एक्स्प्रेसिटली पन दिव शक्तो, Monday is equal to 1 करूशक्तो, 2 करूशक्तो, आनि तितुन फोड़ो जेका है, शूरू अनरे value है, त्या तेचा पासुन, इंक्रिमेंट होते है, तर Monday is equal to me, 1 केल, तर Tuesday का आसना रहे, 2 आसना रहे, Wednesday का आसना रहे, त्री आसना रह कि तुम्हाला एक स्टेट सांगाचे, कि स्टेट नावाचे वेरिबल है, इनम्स टाइपचे, तर running state आसेल, तर का आसेल, देचे value, 1 आसेल, आनि dead state आसेल, तर देचे value, का आसेल, 0 आसेल, तर आपन specify करूशक्तो, तर ते 1 के बाद 0 नी identify केले जाते, पन आपन त्याला निट, यूज़दे वेनसे येतिन values गेत लिया है, यहना data type यूज़ करूँ काय करूशक्तो, multiple variables पन create करूशक्तो, तर main use काय enumeration data type चा, कि तुम्हां जेका integral constant आप, ते integral constant ला names प्रवाइड करना साथी, आपन काय यूज़ करतो, enumeration data type, next आहे wide data type, तर wide data type बंझे काय की, empty, बंजे तेचा मदे कोंतिया ही प्रकारची वैल्यू नसते मक्तिकादी यूज करते तर this can be used in functions and pointer तर function मदे क्यों pointer मदे वाइड चा यूज केला जातो there are various functions in c which do not return any value or you can say that they return void मंचे का है के कांद जा function आसेल अपन एक प्रोग्राम मदे बगिटल होता की white main लीलोता तर white main का लीलोता थो तुमसे जे main function आती कोंति ही value return करत नइहे मकद आपन या कए कैलो उते ते फंक्शन लाued लीलोता मिज़ो नसरीस का कहय म अशकतों कि ते जे function आ है main तए कोंतिया ही प्रकारची your value return चल्षण करना ही तरल आसे चल्षण थे कुंटिया चल्षव RO fentay तो कॉम्चिन को भी तो का सरीपेगर आओ सकथ вас जुक्त कि तो मैद्क प्रक्रश म्मेन होचे ररति नौहीं लोगा, क्पडेशन क मोल्म होसां कि, जा function मदे, जा function ला call देचा, त्या function मदे आपन एकांद आज पारामेटर में value पास करूशकतो, त्ये कशा बद दी ने करूशकतो, आपन बुड़ फंक्शिन चे विडियो मदे पाना रव, पन एकादे function ला आपन एकादे value पास करूशकतो, मग आशी काय फंक्शिन हैत कि जे कोंतिया है प्राकर्च चे value accept करत नहीं, त्याप मदे आपन एकादेencies डी खारामेटर में एकारण अजलता बुड़ फंक्शिन है फंक्शिन है प्राकर्च चे वहल्यू एकाद आशते आउसाइड यहा function ला कोंथी ही value return करतना है उन्हाँ आपन काय केला wide display जर तुमसे display function integer data type ची value जर return करता से तुमसे display function मदून तर जिता आपन int display केला स्थ जर character value return करता स्थ तर care केला स्थ जर floating type ची करता स्थ तर float जिता data type तर स्पेसिफाई केला स्थ पन आपना display function कुंतिया ही प्रकरच ची value return करत ना है उन्हों आपन तुक यह लिल वाहिठ वैड दिस्प्ले में दिस्प्ले मलें ते ब्राकेट पॉचिन कोंतिथे गतार्मों सब्रेंदा नहीं मन जेते दावाज चyon कोंती वेल्यू पं करतना है और कोंती आई प्रकाच्य वेल्यू एक्सेप्ट पं करतना है ज़र एड़ आई फउंक्षन एक आद इन्डेजर वेल्यू एकसेप्ट करता स्लाआ स्लास्तों थै पमाजे ignition नी याद वहाल जी तैखा madreा System । Susn है कि स्कॉंतेय प्राकरची वैल्यूत्या फंक्चिनला तुम्हीं पास करता है क्यों याद ये फंक्चिन कोझत इश्वडत करते थेचय ओर नियुक्त करते तैसाầ डेटााइप स्पेसिफाइख करतास्थं है की पॉइंट्स भोग है कि डेटाट्स वा प्यंसेफ्ट भगित लापन तेचा और थी की पॉइंट्स के एपन इजीली लग्षात ठीव शकतो तर इंटीजर डेटा टाइप मदे आपन डेसिमल वैल्यू स्टोर करू शकत नाही मैंचे जेचा मदे काई फ्लोटिंग जाते आगली जाते आणी जो होलल नमबर जोकाई फ्लोटिंग पॉइंग बांट शाग उदारचा मधे तर तो होलनम्बर देचा माधे स्टोर केल आजाते प्लोटिंग पॉइंटाट्र अंढतरची वहल्यू डिसकाड केलिजा यद Sh तोगल न वु कहीं अग्या स्टोर केलिं जाथ नही Nós विरेबल कहराक्टर टाइप जासे ήम तुम्सा स्वेरेबल टाइप जा सहे लं। तुमें तैच अमेधे सिंगल कहरेक्टरद चैप्र करूशता मल्टीबल से सिंगल विरेबल में और सेड़े जो माहिवाल म sugar state चोमघे स्टोर कर चागत्थ नाहिए जर जल्माला मल्टेपल टेचा मरोगे स्टोर कर चास थिल कर मल्टेबल काया करा लगतो कि तो आरे create कर हो लगतो तर सी लैंग्वेज मदें इंटियर डेटरेपची जेका साइज आई थी कितें टू बाइट फ्रूट साथी चार बाइट अनि क्यारेक्टर साथी वन बाइट तर वाइड मंजे काया तर इट हैस नो वैल्यू मंजे एकांदय फंक्शनल आपन आउदर दर वाइड लेल तरते फंक्शन कोंत्याही प्रकर्ची वैल्यू रिटान करत नाही आसा अपन कंसेडर करतो कि वाधेचा फंक्शनल ब्राकेट मदे जर आपन वाइड लेल तरते फंक्शन कोंत्याही प्रकर्ची वैल्यू अक्सेप्ट करत नाही आसा अपन मनुशक्तो तर याए वीडियो पुर कर दो